जिंदगी का मकसद जिंदगी बर्हाने में नहीं, बल्कि इसे ब्राहे रास एक्रे में है, उस्सा हमेशा बेवकूपी से शुरू और शर्मिंदगी पर फत्म होता है. जिंदगी की सब्से बरी फता है, नफस पर काबू पाना है, अगर नफस ने दिल पर फता पाली तो समझो दिल मिलता है. हर चीज में तब दिली प्यारी है, पुर्बत इंकिलाव और जुर्म की मा है, फित्रत कुछ पी विकार नहीं करती, मेयार एक अमल नहीं है, ये एक आदत है, सबका दोस्त किसी का दोस्त नहीं होता, परे लिख्या का अंपर से इतना ही फर्क होता है, इतना जिंदा का ज़्यादा फॉप से डूप जाते हैं, खुशी का इनिसार हम पर होता है, दमाग की तवानाई जिंदगी का नुचोर है, अकलमन आदमी अपने आपको बिला वज़ा खत्रे में नहीं जालता, इंसान जानमों में सबसे ज़्यादा जहीन है, और सबसे ज़्यादा अख्मक एक वफदर दोस्त, दस हजार रिष्कादारों से बहतर हैं, अगर आप किसी चीज़ के लिए खरे नहीं हैं, तो आप किसी चीज़ के लिए भी गिर जाएंगे, दिन इमानदार लोगों के लिए हैं, और रात प्योरों के लिए, मैंने सीखा है कि लोग आपकी बातों को बूल जाएंगे, लोग आपके काम को बूल जाएंगे, लेकिन लोग ये कभी नहीं बूलेंगे कि आपने कैसा महसूस किया, जिन्दगी का मकसद क्या है, दूसरों की खित्मत करना और नेकी के काम करना, उस मकस तक ना सोएंगे, जब तक आप अपने जहन में यथीन बार ये इतना दुरा लें, मैंने क्या गलत किया, मैंने क्या अच्छा किया, मैं क्या करना बूल गया, मुश्किल वक्त इन्सान को वो सिखाता है, जो इन्साम आम हालात में नहीं सीख सकता, तन्कीद ऐसी चीज है, जिससे हम आसानी से बढ़ सकते हैं, कुछ ना कहतर, जितनी ज्यादा कोशिश करोगे, जितनी ज्यादा खुश्खाली मिलेगी, खुशी अक्सर उस दर्वादे से अंदर दाफिर होती है, जिसे आप नहीं जानते थे, कि आपने खुला छोड़ दिया है। जितना हम चीजों को एहमियत देते हैं, उतना ही हम कुछ की एहमियत खोड़ देते हैं, अब जिन्दगी में सब कुछ बन सकते हैं, लेकिन एहम बात की हैं कि एक अच्छा इंसान बने, प्राने गमों पर ताजा आंसों जाया ना करें। हर बत सूरत चीज़ को अंदेरे में छोड़ना अकलमन आदमी की निशानी है। अगर आप अपने आप से दोस्ती करते हैं, तो आप कभी तन्हा नहीं होंगे। दिल की तनीम के बगैत, दमाग को तनीम देना, कोई तनीम नहीं है। हर एक नई चीज अच्छी मालूम होती है, मगर दोस्ती जितनी पुरानी हो, उत्मी ही उंदा और मस्भूत होती है। कोई भी शख्स उस वक्त तक अजीम नहीं बनता, जब तक इसमें पागलपन का हमीर ना हो। जो शख्स वोरे पर सबर नहीं करता, वो हमेशा वरीब रहता है। अकल मन का मकसद खुशी को हासिल करना नहीं है, बलके दर्द से बचना है। बड़े दिमाग वाला आदमी किसी से कता तर्लुक नहीं रखता, क्योंकि जख्मों को याद रखना अजीम इंसान की निशानी नहीं है। तमाम खुशियों में सबसे बड़ी खुशी किसी चीज़ को सीखने में है। जो अच्छी शुरुवात करता है, वो काम्याबी का आदा रास्ता तै कर लेता है। कभी अपनी जबान से किसी की एप बेयान ना करो, क्योंकि एप तुम में भी है और जबान लोगों की भी है। जूट बोलने का नुकसान ये है कि अगर इसके बाद आप सच भी बोलेंगे तो कोई शख्स आपकी बात का यकीन नहीं करेगा। मुझे ऐसे दोस्तों की जूरुत नहीं है जो मेरे बदलने पर बदल जाएं, जो मेरे सर हिलाने पर सर हिलाएं, इसके लिए तो मेरा साया ही काफी है। आजकल भर कोई ये पूछता है कि वो गरीब है या अमीर है, लेकिन ये कोई नहीं पूछता कि वो आदमी अच्छा है या नहीं। तुम जैसे हो, वैसे ही काफी हो। लोजवान असानी से दोखा खा जाते हैं, क्योंकि वो जल्द उमीदें लगाना शुरू कर देते हैं। हौस्ना इनसानी सफात में अवनी हैं, क्योंकि ये वो खुभी हैं जो दूसरों की समानत दिता हैं। जितनी ज्यादा कोशिश करोगे उतनी ज्यादा खुश्चाली मिलेगी मुसीब से उन लोगों पर ज्यादा आती हैं जो लगतार बोलते रहते हैं तो कि खमोशी से बरकर नफ़ा देने वाली कोई चीज नहीं मैं उस वक्त तक नहीं सोचता जब तक मेरे पेट में खाना नहीं होता